Hello dear student, waves का एक क्वेश्चन है। Figure shows a snapshot for a travelling sine wave along a string. एक string है और इस string में एक sine wave propagate हो रही है ऐसे। Four elemental portions A B C and D are indicated on the string. ये जो string है, जो रस्सी है, इस पे चार सेक्शन दिखा रखे हैं, ए बी सी और D. The elemental portion which has maximum potential energy, वो कौन सा पोर्शन है या कौन से पोर्शंस हैं जहाँ पे मैक्सिमम पोटेंशियल Energy होगी। देखो यार, string के अंदर पोटेंशियल Energy पहली बात तो हमको पता करना होगा कि आती कहाँ से है। जैसे एक string है, ओके, ये बिल्कुल ऐसे सीधी string है और आपने इसमें कोई डिस्टर्बेंस क्रिएट किया, तो जब आप इसमें डिस्टर्बेंस क्रिएट करोगे तो इसकी शेप बदलेगी। ओके, तो जब इसकी शेप बदलेगी तो जैसे ये वाला जो पोर्शन है ये इस तरह से शेप बदलेगी। जब ये शेप बदलेगी तो आपको यहाँ पे कोई फोर्स लगाना पड़ेगा, तभी तो आ, इसकी शेप बदली है। जब इसकी शेप बदली है ऑब्वियसली इस पर एक फोर्स लग रहा है, इस string पे एक फोर्स लगा होगा, है ना। हमने झटका लगाया, फोर्स लगाया, फोर्स लगाने से इसमें डिस्प्लेसमेंट हुआ, इसके मॉलिक्यूल्स, इसके पार्टिकल्स अलग अलग जगह पे जगह पे गए गए और इसमें टेंशन प्रोड्यूस हुआ। और टेंशन है, और जैसे ये पोर्शन पहले ऐसे है, अब ये ऐसे हो गया, तो उसका अंदर डिस्प्लेसमेंट हुआ है पार्टिकल्स का। तो जो वर्क डन किया गया होगा इसका शेप को मेंटेन करने के लिए, वो वर्क डन पोटेंशियल Energy की फॉर्म में स्टोर हुआ होगा। इस पोटेंशियल Energy का एक फॉर्मूला होता है, पोटेंशियल Energy अगर फॉर्मूला देखा जाता है तो उसका फॉर्मूला होता है half rho V square d y by d x का होल स्क्वायर। ओके, यहाँ पे जो रो है वो डेंसिटी है। डेंसिटी का मतलब ये जो string है इसके मटेरियल की डेंसिटी, we velocity है, और जो d y by d x है वो स्लोप है। देखो जैसे अगर मैं देखता हूँ इस डायग्राम में तो डेंसिटी तो जो कांस्टेंट है हर जगह पे इसकी, then जो वेलोसिटी वेव की है वो है ही है, और जो d y by d x है, जो स्लोप है, अगर मैं इधर वाई एक्सिस लेता हूँ और इधर एक्स एक्सिस लेता हूँ तो string का जो स्लोप है वो एक डिसाइडिंग फैक्टर है पोटेंशियल Energy की वैल्यू डिसाइड करने में। तो ये जो स्लोप है आप देखिए कि जहाँ पे सबसे ज़्यादा होगा वहाँ पे पोटेंशियल Energy सबसे ज़्यादा स्टोर होएगी। तो मैंने यहाँ पर स्लोप निकालने की कोशिश करी। देखो ये वाला पॉइंट सी जो है यहाँ पे ये थीटा बन रहा है। अगर मैं पॉइंट डी की बात करता हूँ तो यहाँ पे थीटा ज़ीरो डिग्री है, मतलब यहाँ पे स्लोप ज़ीरो डिग्री है। चलिए मैं पॉइंट ए की बात करता हूँ तो पॉइंट ए पे काफ़ी ज़्यादा स्लोप है। अगर मैं पॉइंट डी की बात करता हूँ तो यहाँ पे स्लोप ज़ीरो है। तो अगर इन चारों पॉइंट्स को अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे पॉइंट डी पर और पॉइंट बी पे स्लोप ज़ीरो है, मतलब यहाँ पे जो पोटेंशियल Energy स्टोर्ड है वो ज़ीरो हुई, यहाँ पे कोई पोटेंशियल Energy स्टोर नहीं है और होनी भी नहीं चाहिए, because आप देखो कि जस्ट इन पॉइंट्स के ऊपर ये जो string है बिल्कुल स्ट्रेट है।
जब स्ट्रिंग स्ट्रेट होगी तो पोटेंशियल Energy उसमें मिनिमम स्टोर होगी। आप उसको इसकी ओरिजिनल पोजीशन से जितना ज़्यादा डेविएट करेंगे उस सिचुएशन में इसमें पोटेंशियल Energy मैक्सिमम स्टोर होती है। तो जो पॉइंट ए आपको दिखाई दे रहा है, देखो यहाँ पे स्लोप सबसे ज़्यादा है और इसकी जो पोजीशन थी ओरिजिनल पोजीशन, उससे हमने यहाँ पे इसको सबसे ज़्यादा डिफ्लेक्ट किया है। तो ऑब्वियसली यहीं पे पोटेंशियल Energy सबसे ज़्यादा स्टोर होनी चाहिए बिकॉज यहाँ पे सबसे ज़्यादा वर्क डन हुआ है। तो फॉर्मूला से भी हम देख सकते हैं इसको और कंसेप्चुअली भी हम लोग देख सकते हैं। सी पे भी काफ़ी पोटेंशियल Energy स्टोर होगी, बट ए और सी में अगर कंपेयर किया जाए तो ए पे स्लोप ज़्यादा है एंड सी पे स्लोप कम है, इस कारण ए पर पोटेंशियल Energy सबसे ज़्यादा स्टोर होगी। तो अगर मैं पोटेंशियल Energy की बात करता हूँ तो ए पॉइंट पे सबसे ज़्यादा स्टोर हुई है, सी पॉइंट पे उससे कम हुई है एंड डी पर और बी पर सबसे कम पोटेंशियल Energy स्टोर हुई है। तो क्योंकि मैक्सिमम पोटेंशियल Energy की बात कर रही है, so the correct answer of this question is A. Okay, इससे कम सी, उससे कम B and D. I think आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको मिला होगा। Thank you so much and God bless you.